Everyone and welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सब? आई होप आप अच्छे हो एंड अपने अपने घर में होली की तैयारियाँ कर रहे हो।
बस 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 बस।
और मैं भी अपने घर में जो है होली की सफाई में, होली की तैयारी में, होली की मिठाई, होली के पकवान ये सब बनाने में लगी हुई हूँ। तो घर का सारा काम निपट चुका है। मैंने हेयर वॉश किया था क्योंकि कल मेरा फास्ट है और आज है संडे और बच्चों की छुट्टी है। सैटरडे संडे छुट्टी होती है तो दो दिन तो बड़ा ज़्यादा ही परेशान करते हैं बच्चे, ना तो बातें सुनते हैं ना मुझे ही कुछ काम करने देते हैं अलग से। तो यहाँ पे मैं नहा के जो है कपड़े सुखाने लगी हूँ क्योंकि मैंने नहाने से पहले कपड़े धो लिए थे और कपड़े मैं छत पर सुखाती नहीं हूँ। गर्मियों में बहुत कम छत पर सुखाती हूँ या बाहर सुखाती हूँ क्योंकि ज़्यादा तो गीले होते नहीं हैं, ये ऐसे ही सूख जाते हैं। और यहाँ पे मैंने विंडो खोल दी है अपनी, तो थोड़ी सी हवा आ जाएगी तो सूख जाएंगे क्योंकि बाहर कपड़े सुखाते हैं ना तो तेज़ हवा चल रही है, वहाँ पर डस्ट, तेज़ हवा के साथ साथ डस्ट भी ज़्यादा आती है। हमारे इधर खुला ज़्यादा है तो इसलिए थोड़ी डस्ट ज़्यादा आती है यहाँ पर। तो मैं बाहर कपड़े नहीं सुखाती। कपड़े इतने तो पहनने के बाद गंदे नहीं होते जितने डस्ट की वजह से उनमें डस्ट डस्ट सी लगती है, मुझे लगती है ऐसे धूल मिट्टी सी कपड़ों में, तो इसलिए मैं बाहर बहुत कम सुखाती हूँ कपड़े। और फिर मैं यहाँ पे कर रही हूँ पैकिंग कहीं जाने की, किसी को मुझे नहीं जाना लेकिन किसी को तो भेजना ही है और भेजना किसी को नहीं है, सर्दियों को भेजना है, सर्दियों को बाय बाय बोलना है। तो जब सर्दियाँ चली जाएंगी तो तो होली अच्छे से खेल पाएंगे, वरना होली खेलेंगे और हमें सर्दी लग जाएगी क्योंकि होली पर तो रंग लगाते हैं, पानी डालते हैं, ये सब करते हैं, तो इसलिए होली होली खेलना ज़रूरी है। तो सर्दियों को तो जाना पड़ेगा ही, सर्दियों को तो भेजना ही है। और सारे जो सर्दियों के कपड़े हैं वो सहेज कर रख रही हूँ मैं डिब्बे में। मैं डिब्बे में ही रखती हूँ कपड़े और ये डिब्बे काफ़ी पुराने हैं। और जैसे घर पे कोई सामान आता है, जैसे जो भी कुछ आता है, उसके जो डिब्बे होते हैं ना मजबूत से, वो मैं रख लेती हूँ उठा के। जैसे ये भी अभी एक्वागार्ड का डिब्बा दिख रहा है, मुझे याद नहीं रहता कौन सा डिब्बा किसका है। और मैं ऐसे ही कपड़े रखती हूँ अपने सुंगा के संभाल के। दो डिब्बे मैं पहले पैक करके रख चुकी थी, जो मोटे मोटे सबके जैकेट थे ज़्यादा ठंड वाले, वो मैंने पहले रख दिए थे। और इनको भी मैं धीरे धीरे जो है जो जो कपड़े धुलते जा रहे थे तो मैं उनको उठाकर इकट्ठा करती जा रही थी और आज ये काम भी मैंने निपटा दिया है। और बस इसमें जो है बच्चों के कैप और सॉक्स ये सब मैं एक पॉलीथीन में भर के रख दूँगी। कुछ एक कपड़े रह जाएंगे मायरा के बस इनर वगैरह, जब भी मायरा छोटी है अभी तो उस वजह से मायरा के थोड़े से कपड़े रख लिए हैं, बाकी सब कपड़े उठाकर रख दिए हैं। सर्दियों के कपड़े जब निकल जाते हैं ना तो घर खाली खाली लगता है, अलमारी भी खाली खाली लगने लगती है, क्योंकि जब सर्दियाँ आके बैठ जाती हैं घर में तो घर भरा भरा लगता है, तो उस वजह से घर भी खाली खाली लगने लगता है। तो सर्दियाँ तो चली गई हैं, अब है होली आ गई है तो गर्मियों की तैयारी है आने की और गर्मियाँ भी गई हैं। और यहाँ पे लगी हूँ होली की तैयारी करने में, जो होली पर बुरखले बनाए थे ना तो उनकी जो माला बना रही हूँ मैं, क्योंकि वियान कई दिन से बोल रहा है, मम्मा इनकी माला कब बनाओगे? क्योंकि वियान को हर चीज़ में जब इतनी जल्दी लगी रहती है कि हाँ कोई फेस्टिवल आएगा तो इतना एक्साइटेड रहता है कि भाई हर काम उसको पहले हो जाना चाहिए। तो आप सब बताना कि आपके घर में होली की तैयारी कैसी चल रही है? मेरे घर में तो ज़ोरों शोरों से होली की तैयारियाँ चल रही हैं। और मैं एक बात अगर भूल भी जाऊँ तो बच्चे भूलने नहीं देते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने माला बना के रख दी है। एक तो वो जाएगी होली पर पूजा करने के लिए, एक घर पर रख लेंगे। फिर बाद में आ गई हूँ मैं किचन में, क्योंकि शाम के खाने की तैयारी करनी है और साथ साथ इमली की चटनी भी बनानी है मुझे। क्योंकि इमली भिगो कर रख दी थी तो इमली की चटनी बनाकर रख लेती हूँ, क्योंकि आ, मुझे ज़्यादा कुछ नहीं बनाना अब। जो बनाना था मैंने बना लिया। और जो मुझे बनाना है वो बस होली वाले दिन ही बनाऊँगी मैं, क्योंकि अभी मैंने बहुत सारा सब कुछ बना लिया, इतने आइटम ज़्यादा खाए भी नहीं <laughs> जाते हैं। तो अभी जैसे लड्डू, रसगुल्ले और खस्ता कचौरी बनाई थी मैंने और गुंजिया बनाई नहीं थी, गुंजिया लेकर आए थे हस्बैंड मार्केट से तो कुछ ज़्यादा ही सामान हो गया तो उतना तो नहीं खाया जाता। और बस इमली की जो चटनी है वो मैंने बनानी शुरू कर दी है और जो इमली के जो बीज थे वो निकाल कर साइड कर दिए, उन पानी में डाल के एक बार धो लिए थे कि थोड़ा बहुत पल्प इनमें भी लग रहा होगा जो वो निकल कर आ जाएगा। और फिर जो इमली का पल्प था वो मैंने जो है छान लिया, क्योंकि उसमें भी थोड़े थोड़े जो है इमली के धागे से रह जाते हैं। और फिर इसको मैंने छोका नहीं है, ऐसे ही इसको गाढ़ा होने के लिए रख दिया। गुड़ डाल दिया है और इसमें मैंने डाला है नमक, लाल मिर्च और थोड़ा सा सोट पाउडर डाला है, हींग डाला है और काजू, किशमिश और मगज के बीज डाले हैं। और ये मैंने पकने के लिए रख दिए। तब तक मैंने यहाँ पे थोड़ी सी मलाई भी बिलोई थी तो मलाई में से घी निकाला था और उसको घी को निकाल के थोड़ा सा फ्रिज में रख दूँगी, पानी में धो के दो तीन बारी। तो यहाँ पे काम फटाफट से हो रहे हैं मेरे। तब तक मेरी जो है ये चटनी भी बन गई थी और चटनी मेरी देख सकते हैं आप कैसी बनी है, अच्छी टेस्टी गाढ़ी सी खट्टी मीठी गुड़ वाली इमली की चटनी बन गई है। और जब भी मैं कोई सा आगे सामान बनाऊँगी तो मुझे चटनी बनाने की ज़रूरत नहीं होगी। और आज खाने में मैं बना रही हूँ ये मरवे के पत्ते हैं और टमाटर की चटनी और रायता। और रायता मैं बना रही हूँ मरवे के पत्ते का। और कोई कोई लोग नहीं जानते होंगे, कोई कोई जानते होंगे मरवे के पेड़ को, मरवे का पत्ता। और काफ़ी अच्छा होता है, इसकी चटनी भी बनती है और रायता भी बनता है। मैं रायता बना लेती हूँ और ये काफ़ी अच्छा होता है हेल्थ के लिए, स्किन के लिए।
तो चटनी यहाँ पे बना ली है मैंने और जो मरवे के पत्ते हैं या तो उनको पीस कर दही में डाल लो या फिर ऐसे ही जैसे मैं बना रही हूँ दही में डाल के उसको ब्लेंड कर लो ब्लेंडर से, तो आसानी से बन जाएगा रायता। और ये रायता ना, इसका रायता ना काफ़ी अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। जैसे हम कई बारी जो है पुदीने का रायता भी बना लेते हैं या फिर धनिए का बना लेते हैं, इस टाइप से ही इसका अच्छा लगता है रायता। और उसके बाद मुझे बनानी है रोटियाँ। तो रोटियाँ बनाने के लिए भी मैंने आटा लगा लिया है। और होली पे मैं कुछ ज़्यादा अच्छे पकवान नहीं बनाने वाली हूँ क्योंकि जो बनाना था वो मैंने बना लिया। तो मैं दही बल्ले बनाऊँगी या मैंने इससे मैंने बहुत कुछ सोचा हुआ था, लेकिन अभी मेरा प्लान चेंज हो गया, मैं नहीं बना रही हूँ। तो बस ये रात के खाने की तो आ, सिंपल सी डिनर थाली है, इसमें है रायता, चटनी, रोटी और खीरा। और अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो और आपको आने वाले व्लॉग भी देखने हो तो आपको मेरे साथ जुड़े रहना पड़ेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और अगर ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो इसको भी लाइक। और ठाकुर जी को भी भोग लगा दिया है, वियान और मायरा खाना खा रहे हैं, उनको भी खाना दे दिया है। और आप सब जो मेरे जो वीडियोस को सपोर्ट कर रहे हैं और प्यार दे रहे हैं वो काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे, तो आप थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट अपना बनाए रखें। मिलते हैं ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो वेट करना पड़ेगा आपको कब वीडियो आएगी एंड कब आपको देखने को मिलेगी। तब तक के लिए बाय बाय। हाय कर दो,
हाय
बाय,
बाय। सब्सक्राइब करना, लाइक करना, बेल आइकन बटन दबाना।
Radhe Radhe,
Good night.
good night.